Hello everyone, friends, इस वीडियो में मैं प्रूफ करने वाला हूँ कि all natural numbers का sum minus 1 by 8 होगा जी हाँ सही सुन आपने, मतलब ये कि सारे natural number का जोड minus 1 by 8 होगा तो friends, इस चीज़ को मैं 3 तरीके से प्रूफ करने वाला हूँ और ये वीडियो बहुत ही जादे interesting होने वाला है तो इसलिए आप लोग इस वीडियो के आन तक बने रहें तो चलिए शुरू करते हैं friends, 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 यानि इस तरह से करके यहाँ पे natural numbers दिये गए हैं और ये 18 के बाद आगे की ओड बढ़ता रहे गा and so on मतलब ये है कि ये सारे natural number का sum जो है 1 plus ये जो 2,3 और 4 है ना इसको एक साथ हम लोग add करेंगे ठीक है उसी तरह ये तीन तीन एड करेंगे ठीक है तो 2,3,4 क्या हो जागा 9 plus 5,6,11,7,18 plus 8,9,17,10,27 plus 11,12 और 13 हो जागा 36 plus 14,15,16 हो जागा 45 ठीक है और इसी तरह ये आगे की ओड बढ़ता रहेगा ठीक है equal क्या है x ठीक है 1 plus आप लोग देखेंगे कि ये सारा 9 के multiple में है ठीक है तो सारा 9 का multiple हैसलिए 9 common ले लेते हैं तो ये हो जाएगा 1 plus 9,2,18 plus 2,93,27 तो plus 3 9,42,36 तो plus 4 फिर plus 5 और ये इसी तरह से आगे की ओड बढ़ता रहेगा और equal क्या है x ठीक है 1 plus 9 अब आप लोग देख सकते हैं कि यहां है 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 और ये आगे की ओड बढ़ता रहेगा इसी लिए ये सारा क्या है 1,2,3,4,5,6 क्या है नेच्वल नमबर है और ये आगे की ओड बढ़ता रहा है तो इसी लिए इसको हमने सारे नेच्वल नमबर का सम में हमने क्या माना था x तो इसकी जगा हम लोग लिख सकते हैं x ठीक है इक्वल एक्स तो 1 प्लस 9x एक्वल हो गया x तो 1 इक्वल एक्स माइनस 9x 1 एक्वल माइनस 8x ठीक है इसको इस तरह से लिख सकते हैं माइनस 8x एक्वल 1 x एक्वल माइनस 1 बाई 8 तो आपने देखा के सारे नेच्वल नमबर का सम क्या हो गया माइनस 1 बाई 8 यह x एक्वल माइनस 1 बाई 8 हुआ तो हमने सारे नेच्वल नमबर के सम को क्या माना था x ही तो माना था तो इसलिए सारे नेच्वल नमबर का सम हो गया वाई ठीक है कि सारे निच्वल नंबर का सम अभी वाई हमने माना है अब नेक्स्ट क्या करेंगे वन प्लस टू प्लस अब यहां हम लोग पांच-पांच का ग्रोप बना लेंगे ठीक है तो 3, 4, 5, 6, 7 सब को अड़ करेंगे तो क्या आएगा 3, 4, 7, 5, 12, 18, 25 ठीक है प्लस 8, 9, 10, 11, 12 सब को अब लोग अड़ करेंगे तो हो जाएगा 50 प्लस 13, 14, 15, 16, 17 सब को अड़ करेंगे तो हो जाएगा 75 इसी तरह next वाले 5 नमबर को अड़ करेंगे तो हो जाएगा 100 फिर उसके next वाला 125 उसके next इसी तरह यह आता जाएगा ठीक है और equal क्या है यह सभी का sum क्या है y है तो equals y ठीक है 1 प्लस 2 प्लस अब आप लोग देख सकते हैं यह सारा नमबर जो है 25, 15, 75 सभी 25 का multiple है तो हम लोग 25 common ले रहते हैं 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 प्लस और इसी तरह से यह and so on होता रहेगा equal क्या है y ठीक है 1 प्लस 2 3 हो गया प्लस 25 और यह देखिए आप क्या है 1, 2, 3, 4, 5 इसी तरह से यह आगे बढ़ता रहेगा यह हो गया सारा नेच्वल नमबर और सारी नेच्वल नमबर का sum को हमने क्या माना था y ठीक है तो यहां हम लोग लिख सकते है 25 into y 25y equals क्या है y 3 equals y minus 25y 3 equals minus 24y हम लोग लिख सकते हैं इस तरह से minus 24y equals 3 y equals minus 3 by 24 इसको cancel करेंगे तो minus 1 by 8 हो जाएगा तो y equal हो गया minus 1 by 8 तो आपने देखा हमने दो तरह के से find कर लिया यहां y क्या था सारे नेच्वल नमबर का sum था तो इसलिए सारे नेच्वल नमबर का sum क्या आगिया minus 1 by 8 एक और तरीके से हम लोग find करेंगे पहले is greatest कर लिते है friends इसी तरह से यहां सारे नेच्वल नमबर यानि 1,2,3,4 सभी का sum है और यह 18 तक है आगे की और बढ़तर आगा तो यह सारे नेच्वल नमबर के sum को हम लोग मान लेते हैं z ठीक है next 1 plus 2 plus 3 ठीक है अब हम लोग साथ साथ नमबर के group को जोड़ेंगे 4,5,6,7,8,9,10 ठीक है फिर 11,12,13,14,15,16,17 ठीक है और उसके आगे फिर इसी तरह से add करते चलेंगे तो यहाँ देखिए 4,5,9,6,15,7,22,8,30,39,49 ठीक है यह हो गया 49 फिर next वाले को जोड़ेंगे तो यह हो जागा 11,12,13,14,15,16,17 यह हो गया 98 ठीक है उसके बाद इसके next वाले को add करेंगे तो हो जाएगा 147 इसके next वाले को add करेंगे इसके next 7 numbers को add करेंगे तो आजाएगा 196 फिर उसके बाद भी add करेंगे तो 245 और इसी तरह से यह आता रहेगा ठीक है और equals क्या होगा Z के equal है ठीक है और आप देख सकते हैं आप की 49, 98, 147, 196, 245 और उसके बाद जो भी आएगा सारा 49 का multiple होगा तो 49 common ले लेते हैं 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 प्लस और इस तरह से ये आगे की बड़ता रहेगा equals क्या होगा? Z, ठीक है? 1, 2, 3, 3, 6 प्लस 49 और ये जो है 1, 2, 3, 4, 5 यानि ये सारा natural number होगा और सारे natural number के sum को में क्या माना है? Z, तो सारे natural number का sum क्या होजाएगा? Z, तो 49 into Z, 49 Z equals क्या होगा? Z, ठीक है? 6 equals Z minus 49 Z 6 equals minus 48 Z अब इसको इस तरह से लिख सकते हैं? minus 48 Z equals 6 Z equals minus 6 by 48 अब इसको आप लोग 6 से cancel कीजेगा तो minus 1 by 8 होजाएगा तो Z equals होगया minus 1 by 8 और हमने Z को क्या माना था? सारे natural number का sum तो इसे लिए सारे natural number का sum हो गया minus 1 by 8